Hello guys, welcome to Techky Yasser YouTube channel. And guys, जैसे कि आप सभी को पता है फ्लिपकार्ट एंड अमेजॉन पे big billion day sale and great Indian festival sale चल रहा है। Best smartphone deal under 15,000, 20,000 की तो हमने ऑलरेडी वीडियो जो आप लोग को दे दिए थे। आप में से बहुत सारे लोग के कमेंट आ रहे थे कि भाई 25,000 रुपीज में बेस्ट स्मार्टफोन डील्स बताओ। तो आज की स्टूडियो में पांच अनबीटेबल टाइप की स्मार्टफोन डील्स बताऊंगा अंडर 25,000 रुपीज की रेट में Flipkart as well as Amazon के सेल में से। अपने ऑनेस्ट ओपिनियन भी आप लोग के साथ में शेयर करूंगा। सो गाइस, चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं। सो फ्रेंड्स, वीडियो स्टार्ट कर लेते हैं। सबसे पहली डील की अगर हम बात करें, आपको देखने को मिलता है रियलमी की तरफ से Realme 11 Pro Plus 5G smartphone. इसका जो eight two fifty six GB वाला बेस वेरिएंट है, जब इंडियन मार्केट में लॉन्च हुआ था 28 से 30,000 रुपीज के समथिंग कुछ था, लेकिन ये ऑफर में बीबीडी सेल में आपको सारे बैंक ऑफर लगा के इफेक्टिवली मिल रहा है 24,999, मतलब पच्चीस हज़ार रुपए के अंदर। And for that price point highly recommended है। लेदर बैक आपको देखने को मिल जाता है, वन ट्वेंटी हर्ट्ज का कर्व एमोलेड डिस्प्ले, डायमेंसिटी 7050 5G की मैं कहूँगा बढ़िया परफॉर्मेंस है। 200 मेगापिक्सल का आपको OIS वाला प्राइमरी सेंसर मिल जाता है, 32 का सेल्फी कैमरा एंड कैमरा परफॉर्मेंस पच्चीस हज़ार रुपए के हिसाब से काफी बढ़िया है। In display fingerprint scanner, stereo speaker का सपोर्ट, पाँच हज़ार M H battery, hundred watt का fast charger out of the box मिल जाता है। तो पच्चीस हज़ार रुपये में एक बढ़िया स्टोरेज के साथ में एक बढ़िया कर्व डिस्प्ले वाला स्मार्टफोन चाहिए, डेफिनेटली इसकी तरफ आप देख सकते हो। नेक्स्ट डील की अगर हम बात करें, ये अगेन एक कर्व डिस्प्ले वाला फोन है मोटोरोला की तरफ से Moto Edge 40 स्मार्टफोन। इसका जो एट टू फिफ्टी सिक्स वाला वेरिएंट है इंडियन मार्केट में लॉन्च होता है थर्टी थाउजेंड रुपीज में। एंड आज की डेट में अगर आप लेते हो सारे ऑफर लगा के इफेक्टिवली आपको मिलेगा अंडर ट्वेंटी फोर थाउजेंड रुपीज में। And for that price point highly recommended है। यहाँ पर भी आपको लेदर बैक देखने को मिल जाता है, वन फोर्टी फोर हर्ट्ज रिफ्रेश रेट के साथ में कर्व पीओलेड डिस्प्ले देखने को मिलता है। उसी के साथ में आपको डायमेंसिटी एटी ट्वेंटी फाइव जी की बढ़िया परफॉर्मेंस है, I P sixty eight की डस्ट एंड वाटर रेजिस्टेंट का फीचर मिल जाता है, वायरलेस चार्जिंग का सपोर्ट मिल जाता है, जो कि शायद ही ये प्राइस पॉइंट पे कोई वायरलेस चार्जिंग आपको दे रहा है। उसी के साथ में यहाँ पर आपको कैमरास वगैरह भी अच्छे मिल जाते हैं OIS के साथ में। यहाँ पर आपको सॉफ्टवेयर एक्सपीरियंस क्लीन है, no ads, no bloatware, in display fingerprint scanner से लेके हर एक चीज मिल जाती है। बैटरी लाइफ 4400 mAh की है, क्योंकि यहाँ पर ये स्लिम स्मार्टफोन है तो आपको दिन में दो बार चार्ज करना पड़ सकता है अगर आप ज्यादा हैवी यूजर हो तो। वैसे 68 वॉट का फास्ट चार्जर तो मिल जाता है। तो चौबीस हजार रुपए के आसपास में आपको बजट है, कर्व डिस्प्ले वाला, अच्छी परफॉर्मेंस, अच्छे कैमरा, क्लीन इंटरफेस एंड आपको आईपी रेटिंग वाला फोन चाहिए, डेफिनेटली इसकी तरफ भी आप देख सकते हो। नेक्स्ट डील की अगर हम बात करें, ये सेल की अनबीटेबल डील है आप कह सकते हो, सबसे one of the best deal मैं कहूंगा Poco F5 5G smartphone पे। इसका जो eight G B RAM two fifty six G B storage है, इंडियन मार्केट में कुछ महीने पहले थर्टी थाउजेंड रुपीज में लॉन्च हुआ था, लेकिन ये सेल में सारे ऑफर लगा के इफेक्टिवली ले पाओगे ट्वेंटी वन थाउजेंड रुपीज में। अनबीटेबल मैं इसे कहूंगा, डिजाइन अच्छा है, वन ट्वेंटी एट का ट्वेल्व बिट का एमोलेड डिस्प्ले मिल जाता है, स्नैपड्रैगन सेवन प्लस जेन टू तगड़ी परफॉर्मेंस है। इससे पावरफुल स्मार्टफोन आपको इंडियन मार्केट में ट्वेंटी वन थाउजेंड रुपीज में कोई ब्रांड प्रोवाइड नहीं करा रहे। गेमिंग कर लो, एडिटिंग कर लो, मक्खन परफॉर्मेंस आपको देखने को मिल जाती है। 64 मेगापिक्सल का ट्रिपल आर कैमरा है, OIS है, डिसेंट कैमरास मैं कहूंगा। MIUI पे यहाँ पर ये रन करता है, थ्री पॉइंट फाइव हेडफोन जैक है, स्टीरियो स्पीकर का सपोर्ट, आयर ब्लास्टर, पाँच हज़ार एम एच बैटरी, 67 वॉट का fast charger out of the box मिल जाता है। तो कुल मिलाकर अगर आपका इक्कीस हजार रुपए के आसपास का बजट है, एक परफॉर्मेंस सेंट्रिक तगड़ा ऑलराउंडर स्मार्टफोन लेना है, इसकी तरफ आप देख सकते हो। नेक्स्ट डील की अगर हम बात करें जो भाई जिसको ब्रांड वैल्यू चाहिए उन लोगों के लिए OnePlus Nord CE 3 5G smartphone ये आपका अमेजॉन पे देखने को मिलेगा। अभी कुछ ही टाइम पहले जो इसका बेस वेरिएंट है, बेस वेरिएंट जो one twenty eight G B storage के साथ में आता है, ट्वेंटी सेवन थाउजेंड रुपीज में लॉन्च करा गया था। लेकिन यहाँ पर ये सेल में सारे ऑफर लगा के आपको अंडर ट्वेंटी थ्री थाउजेंड रुपीज का देखने को मिल रहा है। फॉर डेट प्राइस पॉइंट ये भी काफी ज्यादा वैल्यू प्रोवाइड कराता है। डिजाइन देखोगे टिपिकल वन प्लस वाला है, साथ ही में वन ट्वेंटी हर्ट्ज रिफ्रेश रेट के साथ में एक एमोलेड डिस्प्ले मिल जाता है। साथ ही में यहाँ पर आपको स्नैपड्रैगन सेवन एटी टू जी की बढ़िया परफॉर्मेंस देखने को मिल जाती है। 50 मेगापिक्सल का ट्रिपल आर कैमरा है, ओ I S है, सोनी एम एक्स एट नाइनटी वाला सेंसर मिलता है, तो कैमरा परफॉर्मेंस भी काफी सॉलिड है। ऑक्सीजन ओएस पे यहाँ पर ये रन करता है, सॉफ्टवेयर एक्सपीरियंस भी कमाल का है। Stereo speaker, in display fingerprint scanner में कोई कॉम्प्रोमाइज नहीं है। यहाँ पर भी पांच हजार एम एच बैटरी, एटी what का fast charger out of the box मिल जाता है। तो कुल मिला के आपका budget around twenty three thousand rupees के आसपास, अच्छे ब्रांड वैल्यू के साथ में तगड़ा ऑलराउंडर स्मार्टफोन चाहिए, इसकी तरफ भी आप देख सकते हो। नेक्स्ट डील की अगर हम बात करें, ये भी काफी तगड़ा फ्लैगशिप किलर स्मार्टफोन है आईक्यू की तरफ से, iQOO Neo 7 5G smartphone. इसका जो बेस वेरिएंट है इंडियन मार्केट में अराउंड 28 से 30,000 रुपीज में लॉन्च हुआ था एंड आज की डेट में सारे ऑफर लगा के इफेक्टिवली आप ले पाओगे 26,000 रुपीज में। And for that price point ये भी काफी तगड़ा ऑलराउंडर स्मार्टफोन है। डिजाइन आपको अच्छा मिल जाता है, वन ट्वेंटी हर्ट्ज का एमोलेड डिस्प्ले, डायमेंसिटी 8200 5G की बढ़िया परफॉर्मेंस देखने को मिलती है, गेमिंग वगैरह अच्छी खासी यहाँ पर आप कर पाओगे। साथ ही में कैमरास वगैरह भी प्राइस पॉइंट के हिसाब से तगड़े, ओ I S देखने को मिल जाता है, स्टीरियो स्पीकर का सपोर्ट, हैप्टिक्स अच्छे मिल जाते हैं, फाइव थाउजेंड एम एच की बैटरी, वन ट्वेंटी what का fast charger out of the box दिया गया है। तो पच्चीस से छब्बीस हजार रुपए का बजट है, परफॉर्मेंस कैमरे से लेके एक सारी चीज आपको तगड़ी लेवल की चाहिए, इसकी तरफ भी आप देख सकते हो। सो गाइस ये ओवरऑल यहाँ पर पांच सबसे बेस्ट स्मार्टफोन डील मुझे लगी थी। यहाँ पर ये दोनों सेल में से अंडर ट्वेंटी फाइव थाउजेंड रुपीज की रेट में आप अपनी रिक्वायरमेंट के हिसाब से इसमें से कोई भी फोन लोगे आपके पैसे बर्बाद नहीं होंगे। वैसे best smartphone under fifteen thousand and twenty thousand rupees की तो ऑलरेडी हमने वीडियो डाल दी है, वो चैनल पे चेकआउट कर सकते हो। वैसे गाइस आप मुझे कमेंट सेक्शन में बताना हमारी लिस्ट आपको कैसे लगी, क्या आपने इसमें से ऑलरेडी कोई डील को ग्रैब कर चुके हो, वीडियो देखने के बाद करने वाले हो, या फ्लिपकार्ट एज वेल एज अमेजॉन के सेल में से आपने कौन से स्मार्टफोन को परचेस करो, क्या कुछ प्राइस पॉइंट पे परचेस करो, मुझे बताना नीचे कमेंट्स में। सो होप पसंद आई होगी एंड अगर आपको वीडियो पसंद आए तो लाइक करें, शेयर करें, चैनल को सब्सक्राइब कर देना। मैं मिलता हूं आपसे अगली किसी वीडियो में, जब तक के लिए थैंक यू।